Hello everyone, welcome to our channel. हम पढ़ रहे हैं Geography class 6 NCERT और आज हम समझेंगे chapter number third motions of earth. दोस्तों, इस चैप्टर को समझकर हमें ये समझ आएगा कि अर्थ पर अलग-अलग सीजन्स कैसे बनते हैं, अर्थ पर जो दिन और रात का फ़र्क है वो अलग-अलग सीजन्स में कैसे आता है। जैसे सर्दियों में रातें लंबी हो जाती है, गर्मियों में दिन लंबे हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा बेसिकली होता है अर्थ की मोशन के द्वारा। अर्थ जो है सन के चारों तरफ घूमती है और अपने एक्सिस पर भी घूमती है। ये हम पिछले चैप्टर में समझ चुके हैं। जब अर्थ सन के चारों तरफ घूमती है तो उसको हम कहते हैं रेवोल्यूशन। सन के चारों तरफ घूमने को हमने क्या कहा? रेवोल्यूशन। और जब अर्थ अपने ही एक्सिस पर, जब सन अर्थ अपने ही एक्सिस पर घूमती है, रोटेट करती है, तो उसको कहते हैं हम रोटेशन। अब हमें इससे पहले एक और ख़ास बात ये समझनी पड़ेगी, अर्थ जब अपने एक्सिस पर रोटेट करती है, यहाँ पर आप देखें तो आपको समझ आएगा कि ये जो एक्सिस है ये टिल्टेड है, ये हमने सीधा नहीं बनाया। ये जो अर्थ का एक्सिस है ये ऐसे टिल्टेड है, ना कि ये ऐसे सीधा है। तो ये ऐसा, ऐसा कैसे है और इससे क्या फ़र्क पड़ता है? दोस्तों, दरअसल जो एक्सिस है अर्थ का वो ऑर्बिटल प्लेन के साथ एंगल बनाता है साढ़े छियासठ डिग्री। अब ऑर्बिटल प्लेन क्या होता है? ऑर्बिटल प्लेन कुछ नहीं होता, जैसे मान लीजिए अर्थ यहाँ पर रोटेट कर रही है सन के, अर्थ यहाँ पर रिवॉल्व कर रही है सन के चारों तरफ, सन के चारों तरफ अर्थ घूम रही है। तो ये जो यहाँ पर प्लेन बनेगा, ये जो यहाँ पर प्लेन बनेगा इसको कहेंगे ऑर्बिट का प्लेन। तो ऑर्बिट ये है, तो इस ऑर्बिट के प्लेन को हम कहेंगे ऑर्बिटल प्लेन। तो ऑर्बिटल प्लेन एक तरह से हॉरिजॉन्टल प्लेन हो गया। तो एक्सिस जो है उसके साथ ऐसे, ये ऑर्बिटल प्लेन है, ये ऑर्बिटल प्लेन है और एक्सिस ऐसे झुका है, तो ये जो एंगल है ये है साढ़े छियासठ डिग्री। तो हमें यहाँ से पता चलता है कि अर्थ इतनी झुकी हुई है, अर्थ जो है एक्सिस अर्थ का इतना झुका हुआ है ऑर्बिटल प्लेन के साथ। दूसरा हम फिर सुनते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री अर्थ झुकी हुई है। दरअसल दोस्तों वो जो साढ़े तेईस डिग्री एंगल बनता है वो बनता है अगर हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करें ऑर्बिटल प्लेन पर, तो वो परपेंडिकुलर और अर्थ के एक्सिस के बीच में जो एंगल बनता है वो है साढ़े तेईस डिग्री। तो अर्थ का एक्सिस जो है ऑर्बिटल पर एक परपेंडिकुलर है, उसके रिस्पेक्ट में साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है, और दूसरी ओर अर्थ का एक्सिस जो है ऑर्बिटल प्लेन के साथ एंगल बनाता है साढ़े छियासठ डिग्री। तो अब आपको इसके अंदर कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, साढ़े छियासठ डिग्री कब एंगल बनता है, साढ़े तेईस डिग्री एंगल कब बनता है।
अब दरअसल इस जो अर्थ का ये झुकाव है एक्सिस का, इससे फर्क क्या पड़ता है ये हम समझेंगे, लेकिन पहले हम ये समझ लें कि दिन और रात बनते कैसे हैं। बेसिकली हमने देखा अर्थ जब अपने एक्सिस पर रोटेट करती है तो क्या होगा, अगर मान लीजिए यहाँ पर सन है तो ये देखिए यहाँ पर सन है, अर्थ का जो फेस सन की साइड होगा उस पर होगा दिन और उसका जो दूसरी साइड होगा उस पर होगी रात। तो बीच में एक ऐसा सर्कल बनेगा जो दिन और रात को वाले हिस्से को डिवाइड करता होगा, अलग करता होगा, उसको हम कहते हैं सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। तो सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन की खास बात यह है, ये एक्सिस के साथ कोइंसाइड नहीं करता है, ये एक्सिस के पैरेलल नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हम जान चुके हैं एक्सिस तो है अर्थ का ऐसे झुका हुआ, लेकिन जब लाइट पड़ेगी तो लाइट तो ऐसे ही पड़ेगी, इतने हिस्से पे लाइट रहेगी और इतने हिस्से पे डार्क रहेगा। वही सेम पिक्चर में यहाँ दिखाया हुआ है और हमें समझ आ गया है। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं इससे तो होती है दिन और रात, तो यानी दिन और रात का कॉन्सेप्ट हमें समझ आ गया किससे होता है, रोटेशन से होती है दिन और रात। अब हम देखते हैं कि रेवोल्यूशन से क्या फर्क पड़ता है। रेवोल्यूशन यानी सन के चारों ओर घूमने की जो अर्थ की मोशन है उसको कहते हैं रेवोल्यूशन। अब इससे क्या फर्क पड़ता है, अर्थ अपना एक चक्कर सन के अराउंड जो है वो कंप्लीट करती है 365 दिन में। ठीक है दोस्तों, 365 दिन में अर्थ एक चक्कर अपना कंप्लीट करती है, तो हम इसको कहते हैं हमारा कितना हो गया, एक साल हो गया। लेकिन कभी-कभी हम देखते हैं 365 दिन का हमारा एक साल ना होकर 366 दिन का एक साल हो जाता है, उसको हम कहते हैं लीप ईयर। अब ये लीप ईयर का कॉन्सेप्ट क्या है, दरअसल अर्थ जब सन के चारों तरफ अपना एक चक्कर कंप्लीट करती है तो वो 365 दिन और 6 घंटे एक्स्ट्रा लेती है, प्लस सिक्स आवर। इस सिक्स आवर को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं एक साल के रिस्पेक्ट में, लेकिन 4 साल बाद यही सिक्स आवर जुड़कर कितने बन जाएंगे, चौबीस आवर, चौबीस घंटे। 4 साल बाद ये 6 घंटे जुड़ेंगे और बना देंगे एक पूरा दिन। तो 4 साल बाद हमारी अर्थ जब घूमेगी तो उसको हम काउंट करेंगे 366 दिन, उसको हम कह देते हैं लीप ईयर, और वो दिन हम ऐड कर देते हैं फरवरी में। ठीक है दोस्तों, तो लीप ईयर का कॉन्सेप्ट हमें क्लियर हो गया। अब रेवोल्यूशन से सीजन कैसे चेंज होते हैं अर्थ पर, वो हम देखते हैं। अर्थ जब सन के चारों तरफ घूमती है तो उसका हम देखते हैं कि एक्सिस झुका हुआ है। तो हम यहाँ पर दो कंडीशन अज्यूम कर लेते हैं, ऐसी एक्सट्रीम कंडीशन जिसके अंदर हम ये देखते हैं कि जो नॉर्थ हेमिस्फीयर है, हमने लास्ट चैप्टर में समझा नॉर्थ हेमिस्फीयर क्या होता है, इक्वेटर के ऊपर का भाग नॉर्थ हेमिस्फीयर, इक्वेटर के नीचे का भाग 0 डिग्री लैटिट्यूड के नीचे साउथ हेमिस्फीयर।
तो जब अर्थ का एक्सिस सन की तरफ झुका होता है, नॉर्थ हेमिस्फेयर वाला एक्सिस सन की तरफ झुका होता है, तो नॉर्थ हेमिस्फेयर में ज़्यादा लाइट पड़ती है। आप ये देखिए, नॉर्थ हेमिस्फेयर में साउथ हेमिस्फेयर की मुकाबले लाइट ज़्यादा पड़ रही है, क्योंकि इतना हाफ एरिया तो है ही, उसके अलावा हाफ और एक्स्ट्रा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा और है। और साउथ में देखिए हाफ एरिया तो डार्क में है और उसके अलावा थोड़ा सा और एक्स्ट्रा डार्क में है। तो यहाँ पर हम देखते हैं जब इस पोजीशन में एक्सिस सन की तरफ झुका है नॉर्थ हेमिस्फेयर का, तो नॉर्थ हेमिस्फेयर ज़्यादा टाइम जो है लाइट में है, यानी नॉर्थ हेमिस्फेयर पे इल्यूमिनेशन ज़्यादा होगा। तो ठीक है, एक तो पोजीशन ये हो गई। दूसरी पोजीशन हो गई जब नॉर्थ हेमिस्फेयर सन से अवे हो, यानी नॉर्थ हेमिस्फेयर पे जो एक्सिस है वो सन से दूसरी तरफ झुका हुआ हो। तो इस केस में क्या होगा, जो नॉर्थ हेमिस्फेयर है उसमें ज़्यादातर एरिया डार्कनेस में रहेगा। आप देखिए यहाँ पर ज़्यादातर, देखिए हाफ एरिया तो डार्कनेस में है यहाँ पर ऑलमोस्ट, ठीक है, और उसके बाद थोड़ा सा और एरिया जो है डार्कनेस में है। तो यहाँ पर अर्थ का नॉर्थ हेमिस्फेयर का ज़्यादातर हिस्सा डार्कनेस में रहता है इस वाली पोजीशन में, ठीक है। तो जब सन नॉर्थ हेमिस्फेयर का ज़्यादातर हिस्सा लाइट में रहता है, इल्यूमिनेटेड होता है, तो तब होती है समर। और जब ज़्यादातर हिस्सा नॉर्थ हेमिस्फेयर का डार्कनेस में होता है तो होती है विंटर। उसी तरह से उल्टा हो जाएगा साउथ हेमिस्फेयर में, जब नॉर्थ हेमिस्फेयर में इल्यूमिनेशन ज़्यादा होगा, साउथ हेमिस्फेयर में डार्कनेस ज़्यादा होगी, तो साउथ हेमिस्फेयर में सर्दियाँ होगी। तो जब नॉर्थ हेमिस्फेयर में समर होगी तो साउथ हेमिस्फेयर में सर्दियाँ होगी। हमने मैच देखे हैं कई बार, इंडिया यहाँ पर गर्मी में खेल रही होते हैं, वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के मैच जब चल रहे होते हैं तो वो लोग जर्सी पहनते हैं और वो सर्दियों में खेलते हैं। दूसरी तरफ जब इंडिया में सर्दियाँ पड़ती है, यानी नॉर्थ हेमिस्फेयर में है इंडिया और वहाँ पे सर्दियाँ होती है, तो साउथ हेमिस्फेयर में गर्मी होती है। क्यों? हमने देखा है ऑस्ट्रेलिया में हीट वेव होती है उस वक्त जिस समय इंडिया में सर्दियाँ होती है दिसंबर के दौरान। तो यहाँ पर हमने दो चीज़ें समझ ली कि सीजन में एक पोजीशन ये नॉर्थ हेमिस्फेयर सन की तरफ, दूसरी तरफ नॉर्थ हेमिस्फेयर सन से अवे। चलो अब इनके बीच की जो पोजीशन होगी, बीच की जो पोजीशन होगी वहां पर क्या होगा, मॉडरेट एक तरह से वो पोजीशन होगी। जैसे नॉर्थ हेमिस्फेयर ज़्यादातर इल्यूमिनेटेड है, यहाँ पर नॉर्थ हेमिस्फेयर बहुत कम इल्यूमिनेटेड है। तो ये जो बीच की दो पोजीशन है, यहाँ पर दोनों हेमिस्फेयर इक्वली इल्यूमिनेटेड होते हैं। तो जब इक्वली इल्यूमिनेटेड होते हैं तो यहाँ पर जो टेम्परेचर है, देखिए यहाँ पर क्या था, ज़्यादा यहाँ पे गर्मी थी, यहाँ सर्दी, तो बीच का जो टेम्परेचर होगा वो मॉडरेट होगा, सीजन मॉडरेट होगा, जहाँ पर हम कहते हैं स्प्रिंग होगा, ये मार्च के समय होता है। और यहाँ पर क्या होगा, ऑटम होगा, जो कि यहाँ पर होता है सितंबर के समय।
तो हमें ये दरअसल दो सीज़न, एक्सट्रीम सीज़न सर्दी और गर्मी के बीच के हैं। तो हम हम जानते हैं मार्च और जो सितंबर का मौसम है, ना तो ज़्यादा सर्दी होती है और ना ही ज़्यादा गर्मी होती है। ठीक है दोस्तों, तो सीज़न का हमें यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझ आया, सीज़न कैसे बनते हैं और कैसे चेंज होते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि समर सोलिस्टिस का क्या कॉन्सेप्ट है और विंटर सोलिस्टिस का क्या कॉन्सेप्ट है। तो समर सोलिस्टिस हमने जैसे लास्ट चैप्टर में समझा था, जब अर्थ रोटेट, जब अर्थ रिवॉल्व करती है सन के अराउंड, देखिए रिवॉल्व कर रही है, तो यहाँ पर सन की जो आसमान में जब हम सन को देखेंगे तो हमें सन ट्रॉपिक्स के बाद, ये ट्रॉपिक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ट्रॉपिक के बाद सन जो है हमें यहाँ पर अगर जाएंगे ट्रॉपिक के बाद सन हमें ओवरहेड नहीं दिखेगा, यानी सन हमें ओवरहेड कहाँ दिखेगा, सिर्फ ट्रॉपिक्स के बीच में। ठीक है, तो ये एरिया मैक्सिमम हीट जो है रिसीव करता है। तो हमने ये देखा आसमान में जब हम देखेंगे सन की जो मैक्सिमम पोजीशन हमें दिखेगी वो कहाँ दिखेगी, नॉर्थ हेमिस्फीयर में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में। साउथ हेमिस्फीयर में सन की मैक्सिमम पोजीशन हमें आसमान में कहाँ दिखेगी, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन में। तो यहाँ से हमें ये समझ आ गया कि जब गर्मियों में सन की पोजीशन ऊपर की तरफ बढ़ेगी, जब अर्थ रोटेट करेगी, तो आप देखिए ये वाला हिस्सा इल्यूमिनेटेड है ज़्यादा, यानी सन अपनी मैक्सिमम पोजीशन होगा नॉर्थ हेमिस्फीयर में, और यहाँ पर नॉर्थ हेमिस्फीयर में सन अपनी मिनिमम पोजीशन पर होगा, यानी यहाँ पर सन साउथ में मैक्सिमम पोजीशन में होगा। तो यहाँ पर देखा जाए नॉर्थ हेमिस्फीयर में सन अपनी मैक्सिमम पोजीशन यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर होगा, और यहाँ पर सन अपनी मैक्सिमम पोजीशन पे होगा कहाँ पर, साउथ हेमिस्फीयर में। तो वो कौन सा होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ये हम समझ चुके हैं। तो अब होता क्या है, जब सन अपनी मैक्सिमम पोजीशन यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे हो नॉर्थन हेमिस्फीयर में, अब इससे ऊपर सन नहीं जाता, तो इस मैक्सिमम पोजीशन को हम कहते हैं समर सोलिस्टिस। क्यों? क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जब सन मैक्सिमम पोजीशन पे होगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में, उस दिन क्या होगा, सब उस दिन गर्मी होगी और अर्थ नॉर्थन हेमिस्फीयर में सबसे ज़्यादा इल्यूमिनेटेड होगी। क्यों? क्योंकि भाई जब सन अपनी मैक्सिमम पोजीशन पे है और इससे ऊपर जा नहीं सकता, तो मैक्सिमम पोजीशन है, इसके बाद तो सन नीचे ही जाएगा। तो जितनी भी यहाँ पर इल्यूमिनेशन है, जितनी भी रोशनी होनी है, वो सब इसी दौरान हो जाएगी। कब? समर सोलिस्टिस के दौरान। ठीक है, तो समर सोलिस्टिस में क्या होगा, दिन जो होता है सबसे लंबा होता है, और समर क्या होगी, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर होगी, और उसी समय विंटर होगी सदर्न हेमिस्फीयर में। उसी तरह से जब विंटर सोलिस्टिस होगा, विंटर सोलिस्टिस यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जब सर्दियां होगी, जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सर्दियां होगी तो सन की मैक्सिमम पोजीशन कहाँ होगी? जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सर्दियां होगी तो सन की मैक्सिमम पोजीशन जाहिर सी बात है सदर्न हेमिस्फीयर में रही होगी। तो जब सदर्न हेमिस्फीयर में कौन सी है, वो है 23 डिग्री हाफ साउथ।
ये लैटिट्यूड, इसको हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ठीक है दोस्तों, ये रहा हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तो जब सन मैक्सिमम यहाँ पर होगा तब यहाँ पर सर्दियाँ चल रही होंगी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लीस्ट इल्यूमिनेशन होगा, लीस्ट इल्यूमिनेशन, लीस्ट रोशनी होगी, सबसे कम रोशनी होगी। तो तब क्या होगा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में विंटर्स होंगी, तो इसलिए इसको हम कहते हैं विंटर सॉलिस्टिस। तो सॉलिस्टिस लग जाए तो समझ लीजिए सन अपनी मैक्सिमम पोजीशन पे है। समर सॉलिस्टिस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गर्मियां हैं और मैक्सिमम पोजीशन पे सन है। विंटर सॉलिस्टिस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सर्दियां हैं और सन अपनी मैक्सिमम पोजीशन पे है। तो मैक्सिमम पोजीशन पे सन है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सर्दियां हैं, तो कहाँ होगा सन? जाहिर सी बात है सदर्न हेमिस्फीयर में। ठीक है, तो हमें सॉलिस्टिस का कॉन्सेप्ट समझ आ गया। एलिप्टिकल ऑर्बिट हम समझ चुके हैं प्रीवियस चैप्टर में। आप सेकंड चैप्टर और फर्स्ट चैप्टर की वीडियो देखिए, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ आएगा। फिर भी बता देता हूँ, ऐसा दिखता है एलिप्स। यहाँ पर मान लीजिए सन है, दो सेंटर होते हैं एलिप्स के। सर्कल का जैसे एक सेंटर होता है, एलिप्स का, एलिप्स के दो सेंटर होते हैं, लेकिन सन तो एक ही है। तो हम ये देखते हैं सन कहाँ होगा, किसी एक सेंटर पे होगा। मान लीजिए सन होगा सेंटर ए पर। अब जब एलिप्स है तो कैसा होगा, एलोंगेटेड ऑर्बिट होगा। एलोंगेटेड ऑर्बिट होगा तो कहीं पे तो अर्थ होगी सन के पास और कहीं पर अर्थ होगी सन से दूर। आप अगर इसको एलिप्स अज्यूम कर लें तो यहाँ पर आप देखिए सन, सन से सन के पास है यहाँ पर अर्थ और यहाँ पर सन से दूर है। अगर, अगर ये सर्कुलर ऑर्बिट होता तो अर्थ हर वक्त हमेशा सन से इक्वल डिस्टेंस पर होती। तो ऑर्बिट हमें समझ आ गया, एलिप्टिकल ऑर्बिट क्या होता है। अब आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर लिखा है इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स क्या होता है, तो उससे पहले हम ये देखते हैं कि विंट समर सॉलिस्टिस में सन होगा मैक्सिमम पोजीशन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो यहाँ पर क्या होगा, मैक्सिमम, मैक्सिमम इल्यूमिनेशन, यानी दिन सबसे लंबा। ठीक है, अब यहाँ पर जब विंटर सॉलिस्टिस होगा तो लीस्ट इल्यूमिनेशन होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो ज़्यादातर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर डार्कनेस में रहेगा। तो यहाँ पर क्या होंगे, दिन सबसे छोटे और रातें लंबी। उसी तरह से बीच की पोजीशन है इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स में क्या होगा, यहाँ पर दिन और रात एकदम एक जगह बहुत बड़े हैं दिन, एक जगह बहुत छोटे हैं दिन। तो ये बीच की वो पोजीशन होगी जहाँ पर डे और नाइट की जो ड्यूरेशन है वो इक्वल होगी, तो इसलिए इसको कहते हैं इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स पोजीशन पर जब अर्थ होती है तो उसमें क्या होता है, यहाँ पर हमने देखा सॉलिस्टिस में क्या होता है, सन या तो कैप्रिकॉर्न पे होगा या हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होगा, यानी सन अपनी मैक्सिमम पोजीशंस पर होगा यहाँ यहाँ पर। ठीक है, ये होगा सॉलिस्टिस। लेकिन इक्विनॉक्स क्या है, इक्विनॉक्स जो है दो एक्सट्रीम पोजीशंस जो होंगी सन की उसके बीच की पोजीशन है, और वो कौन सी है, वो है इक्वेटर। तो इक्विनॉक्स पे सन कहाँ होगा, इक्विनॉक्स पे सन होगा इक्वेटर पर। अपनी मैक्सिमम पोजीशन सन की क्या होगी, वो होगी इक्वेटर। ठीक है, अब इक्वेटर पे इक्विनॉक्स में क्या क्या होगा, एग्जैक्टली हाफ सर्कल जो होगा वो इल्यूमिनेटेड करेगा अर्थ को। क्यों? क्योंकि हमने देखा यहाँ पर हाफ नहीं होता है, यहाँ पर कुछ अर्थ एक्सिस बाहर होता है, लेकिन जब इल्यूमिनेशन होगा इक्वेटर पर तो अर्थ का जो एक्सिस है वो सन के, सन इसके सामने होगा और ऐसे पड़ेगा, तो ये वाला हिस्सा पूरा का पूरा लाइट में होगा और अगला हाफ पूरा डार्कनेस में होगा। तो एक तो ये होगा इल्यूमिनेट, इल्यूमिनेशन इक्वल होगा। दूसरा सन की पोजीशन कहाँ होगी, इक्वेटर पर होगी। तीसरा डे और नाइट की ड्यूरेशन इक्वल होगी। ठीक है दोस्तों, अब एक बार और रिवाइज कर लेते हैं कि चेंज कैसे होता है डे और नाइट सीजन के साथ। देखिए नॉर्थ हेमिस्फीयर में समर होगी, ठीक है, तो क्या होंगे, दिन लंबे होंगे, रातें छोटी होगी, तो लॉन्गर डेज होंगे, तो समर सॉलिस्टिस होगा। ठीक है, कब होगा समर सॉलिस्टिस? जब मैक्सिमम पोजीशन पर सन पहुंच जाएगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। अब समर सॉलिस्टिस पे क्या होगा, मैक्सिमम इल्यूमिनेशन होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। तो जो समर सॉलिस्टिस जिस दिन पड़ेगा, सन जिस दिन मैक्सिमम अपनी पोजीशन पे होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, मैक्सिमम इल्यूमिनेशन देगा, उस दिन होगा सबसे लंबा दिन। ठीक है दोस्तों, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। अब वहीं देखते हैं दोबारा से, विंटर में क्या होगा। विंटर में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जब सर्दियां होगी तो रातें लंबी होगी, रातें लंबी होंगी और दिन छोटे होंगे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और विंटर सॉलिस्टिस जब होगा, विंटर सॉलिस्टिस पे सन कहाँ होगा, सन अपनी मैक्सिमम इल्यूमिनेशन देगा साउथ हेमिस्फीयर में। जब नॉर्थ हेमिस्फीयर में विंटर होगी तो साउथ हेमिस्फीयर में सर्दियाँ गर्मियाँ होगी, तो अपनी मैक्सिमम पोजीशन पे सन होगा सदर्न हेमिस्फीयर में। तो लीस्ट इल्यूमिनेशन कहाँ होगा, लीस्ट इल्यूमिनेशन होगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और जब नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में यहाँ देखिए लीस्ट इल्यूमिनेशन होगा सॉलिस्टिस, विंटर सॉलिस्टिस में, तो इस दिन क्या होगा, शॉर्टेस्ट डे होगा। ठीक है, और ये पड़ेगा 22 दिसंबर। तो I hope आपको ये चैप्टर पूरी तरह से समझ आया हो। ये बहुत ही आसान और एक छोटा चैप्टर था। ये आसान इसलिए हो गया क्योंकि हमने पहले और दूसरे चैप्टर में जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स थे उनको हमने डिटेल में समझा। वो चैप्टर इसलिए थोड़े लंबे थे, ये चैप्टर रिलेटिवली थोड़ा इजी और थोड़ा छोटा बना है। क्यों? क्योंकि ऑलमोस्ट हम बेसिक सब कवर कर चुके थे। तो नेक्स्ट चैप्टर हम समझेंगे इसी तरह से और भी अच्छे तरीके से। जुड़े रहिए हमारे साथ। शुक्रिया दोस्तों।